तू है कौन है?
आज कुछ नहीं हो जी।
पर कल हो जाएगा।
हाँ।
Amar Singh Chamkila का ट्रेलर रिलीज, Diljit Dosanjh और परिणीति चोपड़ा की जोड़ी ने जीत लिया दिल। Diljit Dosanjh और परिणीति चोपड़ा की most awaited film Amar Singh Chamkila का ट्रेलर रिलीज हो गया है। imtiaz ali निर्देशित ये फिल्म पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री के मशहूर म्यूजिशियन अमर सिंह चमकीला की कहानी पर बेस्ड है, जिसका किरदार पंजाबी सिंगर Diljit Dosanjh निभाते दिख रहे हैं। इस ट्रेलर में दिखाया गया है कि म्यूजिक की दुनिया में अपना नाम बनाने के लिए उन्हें दुनिया से किस तरह लड़ना पड़ा था। इस फिल्म में लीड रोल में परिणीति चोपड़ा भी हैं, जो बतौर सिंगर के रोल में नजर आ रही हैं। दो मिनट सैंतीस सेकंड के इस ट्रेलर में दिखाया गया है कि अमर सिंह चमकीला ने जीरो से अपनी शुरुआत की थी। एक वक्त था जब उन्हें कोई नहीं जानता था और अपना नाम कमाने की चाहत उनकी आंखों में हमेशा दिखा करती थी। जब गाना शुरू किया तो उन पर गंदे गाने के भी ढेरों आरोप लगे, लेकिन ऐसी बातें उन्हें आगे बढ़ने से रोक नहीं पाई। हालांकि एक तरफ जहां उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी, वहीं दूसरी तरफ उनके लिए दुश्मन भी बढ़ रहे थे। आलम यह था कि उन पर गंदे गाने के आरोप लगे और लोगों का एक बड़ा समूह उनके खिलाफ भी होता चला गया। इस फिल्म में जहां उनका स्ट्रगल दिखाया जा रहा है, वहीं उनके मौत की दर्द भरी कहानी भी है। बताया जाता है कि एक वक्त ऐसा आया जब अचानक सब खत्म हो गया, उनकी किसी ने हत्या कर दी। बताया जाता है कि साल 1988 में जब अमर सिंह बीवी अमरजोत के साथ स्टेज पर परफॉर्मेंस के लिए जा रहे थे, उसी दौरान कुछ बाइक सवार ने उन पर गोलियां बरसा दी। इस घटना में दोनों की जान चली गई। 12 अप्रैल को रिलीज हो रही है फिल्म। imtiaz ali निर्देशित और A.R. Rahman के म्यूजिक वाली ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर Netflix पर रिलीज हो रही है। Netflix पर यह फिल्म 12 अप्रैल को रिलीज हो रही है।